गंगा और यमुना की रहस्यमयी नदियों के बीच बसे पवित्र शहर देवपुरम में शक्तिशाली रक्तबीज के नेतृत्व में दुष्ट राक्षसों के एक समूह ने अचानक हमला कर दिया। स्वर्ग के राजा भगवान इंद्र की सेनाओं ने बहादुरी से मुकाबला किया, लेकिन वे संख्या में कम और परास्त हो गए। इंद्र खुद हार गए, उनकी बिजली रक्तबीज के काले जादू से चकनाचूर हो गई। जब राक्षसों ने जीत का दावा किया तो देवपुरम के लोगों ने अपनी आखिरी उम्मीद ब्रह्मांड के संरक्षक भगवान विष्णु से प्रार्थना की। उन्होंने उनसे हस्तक्षेप की भीख मांगी, क्योंकि वे जानते थे कि केवल उनकी दिव्य शक्ति ही उन्हें बुराई के चंगुल से बचा सकती है। एक शक्तिशाली गर्जना के साथ भगवान विष्णु देवपुरम में उतरे, उनका तेजस्वी रूप अंधेरे आसमान को रोशन कर रहा था। अपनी दिव्य तलवार नंदक को संभालते हुए वे युद्ध में कूद पड़े। अपनी पिछली जीत से उत्साहित राक्षस विष्णु की दिव्य शक्ति से तेजी से पराजित हो गए। राक्षस सेना बिखर गई, उनकी चीखें पूरे शहर में गूंज उठी और वे शून्य में विलीन हो गए। शांति बहाल होने के साथ देवपुरम के लोग खुशी से झूम उठे और विष्णु को अपना उद्धारकर्ता मानकर उनका अभिवादन करने लगे। अपने रक्षक की दयालु निगाह के तहत शहर एक बार फिर फलने फूलने लगा।